Hello friends, welcome to my channel Excellent Coaching. Psychoanalysis theory हमने पढ़ी थी लास्ट वीडियो में। साइको एनालिसिस थ्योरी के बहुत सारे फ्लॉज हैं, जैसे हम सब पहले भी पढ़ चुके हैं कि उसको एक साइंटिफिक थ्योरी नहीं माना जाता है, उसकी साइंटिफिक रिसर्च का कोई uh, वो नहीं है, बेस नहीं है उसका कोई साइंटिफिक। और उसमें काफ़ी सारे जो बाकी रिसर्चर्स हैं वो ये बोलते हैं कि जो आप पेशेंट से पूछते हो चीज़ें, हो सकता है कि वो उस तरह की चीज़ें ना बताएं जो ज़रूरी है किसी की भी आ, किसी की साइकोथेरेपी करने के लिए। और एक तो ये साइंटिफिक तरीका नहीं है कि आप किसी से पूछ के ही उसकी सिर्फ उसकी बातों के बेस पे ही इंटरप्रेट कर रहे हो कि जो वो कह रहा है आ, उसके बेस पे उसके पूरी जो भी साइकोलॉजिकल डिसऑर्डर्स हैं उसका आप एक लॉजिक निकाल रहे हो। Plus his willingness to believe some of his things relieved by his patients when those revelations did not fit into his world. मतलब फ्रॉइड की एक वो था, वो अपने विलिंगनेस के ऊपर बिलीव करते थे पेशेंट्स को। जब उनको लगता था कि कुछ कही हुई बातें पेशेंट्स की सही हैं तो वो उसको मान लेते थे। कुछ बातों में वो ये सोचते थे कि हो सकता है पेशेंट जो है उनके वो झूठ बोल रहे हैं। तो यहाँ पे ऐसी चीज़ें हैं जो कि एक साइंटिफिक रिसर्च में फिट नहीं आती हैं। और ज़्यादा फ्रॉइड का पूरा फोकस जो है, पूरी उनकी जितनी भी थ्योरी में फोकस ज़्यादा जो है वो सेक्सुअल प्रॉब्लम्स के ऊपर है। तो ये सारी जो बातें थी, इससे इनकी जो साइको एनालिसिस थ्योरी है वो आज के टाइम पे थोड़े बाकी रिसर्चर्स जो है उन्होंने उसको इतना एक्सेप्ट नहीं किया। वो यूज़ होती है अभी भी, उसकी कुछ कुछ चीज़ें यूज़ होती है लेकिन मॉडिफिकेशंस के साथ। साइको एनालिसिस थ्योरी को एक्सेप्ट किया है लोगों ने, लेकिन उसको एग्जैक्टली वैसे नहीं एक्सेप्ट किया है जैसे हुआ करती थी। उसमें कुछ मॉडिफिकेशंस हो गई हैं। जैसे एक तो वो काउच वाला सिस्टम चला गया है, there is no more couch now, क्योंकि काउच का सिस्टम की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमें क्लाइंट को आ, या जिसको ये पेशेंट बोलते थे पहले, तो उसको एक्टिव रखना है, उसको पैसिव नहीं रखना है। एक्टिव रखने का मतलब है उसका भी कुछ रोल होना चाहिए। मतलब क्लाइंट का रोल होने का मतलब है कि सिर्फ क्लाइंट ने सिर्फ अपनी बातें शेयर नहीं करनी है, उसने भी अपने आप को समझने की कोशिश करनी है, अंडरस्टैंड करने की कोशिश करनी है, और उसने भी पूरा पार्टिसिपेट करना है डिस्कशन में। सिर्फ एक बात बताने वाली जो तरीका है उससे बेटर है कि वो भी अपनी अंडरस्टैंडिंग को लेके और इंटरेक्ट करे। इसलिए ये काउच वाला प्रोसीजर तो एकदम बंद कर दिया है। और क्लाइंट बोला जाता है। एक चीज़ और है, आपने देखा होगा कि अब पेशेंट नहीं बोलते हैं, अब क्लाइंट बोलते हैं, क्योंकि पेशेंट का मतलब है वो बीमार है, पेशेंट को सिकनेस से रिलेट किया जाता है, लेकिन क्लाइंट का मतलब कोई ऐसा पर्सन है जो आपसे मिलने आया है और आपसे कोई हेल्प मांग रहा है या आपसे कुछ काम है उसको। तो ये एक मेजर दो चीज़ें हैं जिससे ये पता चलता है कि किस तरीके से साइको एनालिसिस को का परसेप्शन अलग था और अब जो थेरेपी की जाती है उसका परसेप्शन टोटली अलग है।
इसमें वो थेरेपिस्ट और जैसे आपको इस फोटो में भी दिख रहा होगा, थेरेपिस्ट और जो क्लाइंट है वो आमने सामने फेस टू फेस बैठते हैं, और even the client can walk, वो उठ के चल भी सकता है क्योंकि वो आपसे बात कर रहा है। बात करते टाइम एक जगह फिक्स बैठ के बात करना थोड़ा सा ऑकवर्ड हो जाता है। अगर ज़्यादा कंफर्टेबल रखना है तो उसको इधर उधर चलना फिरना भी अलाउड होना चाहिए। एंड चुप रहने की बजाय वो कुछ ऐसा रिवील करे या कुछ ऐसा बोले, कुछ इंटरेक्ट करे। तो मॉडर्न साइको एनालिस्ट एनालिस्ट है जो, वो ज़्यादा ही डायरेक्टिव है। डायरेक्टिव मीन्स डायरेक्टली क्वेश्चन पूछना, सजेस्ट करना, बिहेवियर, ओपिनियन देना, इस तरीके से डायरेक्ट उसके साथ इंटरेक्ट करता है जो थेरेपिस्ट है। पहले की तरह नहीं कि वो छुप के पीछे बैठ जाएं और अपना रिएक्शंस नज़र ना आने दें। डायरेक्टली इंटरेक्ट करते हैं थेरेपिस्ट, क्वेश्चंस पूछते हैं, उनको ओपिनियंस देते हैं अपनी, इंटरप्रेट करते हैं उनकी बताई हुई बातों को, और थोड़ा सा बेटर तरीका हो गया है। इड के ऊपर फोकस कम हो गया है, ईगो पे ज़्यादा है। ईगो मतलब आपकी सेल्फ कैसी है, आपकी सेंस ऑफ सेल्फ, सेल्फ के ऊपर, आपके पीछे जो मोटिवेटिंग फोर्स है, आपके एक्शंस की जो पीछे फोर्स है, मोटिवेशन है। तो ऐसे साइको एनालिसिस अब थोड़ा बहुत चेंज हो गया है। अब जो नया जो मॉडर्न तरीका है इसको हम साइको डायनामिक थेरेपी बोलते हैं। तो डायनामिक का मतलब आप समझ रहे हो, dynamic means which is very active and always changing. तो ये डायनामिक थेरेपी है, इसमें काफ़ी एक्टिव और बहुत फास्ट और स्पीड हो, स्पीड अप हो जाते हैं प्रोसीजर। और psychodynamic therapy is typically shorter in duration, मतलब ये थोड़ा जल्दी हो जाती है थेरेपी ख़त्म, शॉर्टर ड्यूरेशन की होती है। सो, इसमें क्या है, साइकोडायनेमिक टेक्निक्स में they require client to be fairly intelligent and verbally able to express his or ideas. तो जो क्लाइंट है ना वो इतना इंटेलिजेंट होना चाहिए कि उसको अपने आइडियाज़, उसके थॉट्स वर्बली एक्सप्रेस करने आए। उन लोगों के लिए बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है जो अपने आइडियाज़, अपने थॉट्स को एक्सप्रेस नहीं कर पाते, स्पेशली जो साइकोटिक डिसऑर्डर्स के साथ जो लोग होते हैं जिनकी रियलिटी बहुत डिस्टॉर्टेड होती है, जो अपनी बातों को क्लियरली नहीं एक्सप्रेस कर पाते, उनके लिए ये थेरेपी इतनी ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं है। But it is beneficial for those जिनको नॉन साइकोटिक एडजस्टमेंट डिसऑर्डर्स हैं या एंग्जाइटी है या डिसोसिएटिव डिसऑर्डर्स हैं, उनके लिए बेनिफिशियल है। फिर इसी की एक टाइप है इंटरपर्सनल साइकोथेरेपी। इंटरपर्सनल मतलब यहाँ पे आपस के रिलेशनशिप के ऊपर फोकस किया जा रहा है, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स के ऊपर। तो ये डेवलप करी थी डिप्रेशन को एड्रेस करने के लिए। मोस्टली ये जो इंटरपर्सनल, इसको आईपीटी बोलते हैं, ये डिप्रेशन को ट्रीट करने के लिए थी। ये भी एक इनसाइट थेरेपी है। इसमें रिलेशनशिप कैसे है इंडिविजुअल के दूसरे पर्सन्स के साथ, उसके ऊपर ज़्यादा फोकस होता है, और वो कैसे उनके साथ डे टू डे इंटरेक्शन होती है इस क्लाइंट की, ये जो इंटरपर्सनल थ्योरी है ये एडोल्फ मेयर, हैरी सलीवन की जो थ्योरीज थी उसी के बेस पे ये इंटरपर्सनल साइकोथेरेपी बनी है, जिसमें अटैचमेंट का भी रोल एक लिया गया है, कंसीडर किया गया है कि अटैचमेंट का एक बहुत बड़ा रोल होता है इंटरपर्सनल इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स में। और साइकोडायनेमिक से ही इसको उसी की तरीके की ट्रीटमेंट होती है इसकी भी, बट इसमें क्या है कि इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स के ऊपर ज़्यादा बात की जाती है कि दूसरों के साथ आपके रिलेशनशिप्स कैसे हैं। प्लस इसमें अगर ज़्यादा डिप्रेशन जैसी प्रॉब्लम ज़्यादा सीरियस हो जाए तो मेडिकेशंस का भी यूज़ कर सकते हैं। So IPT is not considered to be a psychodynamic as it combines aspect of humanistic and cognitive behavior. तो इसको टोटली साइकोडायनेमिक नहीं बोला जा सकता, जबकि इसका बेस वहीं से उठाया है, लेकिन इसको ज़्यादातर इसको ह्यूमनिस्टिक और कॉग्निटिव इसके अंदर जो एस्पेक्ट है, ह्यूमनिस्टिक एस्पेक्ट है जो हम अभी पढ़ेंगे आगे, और कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी के एस्पेक्ट हैं। तो जब यहाँ दो चीज़ें कंबाइंड हो जाती है तो इसको फिर एक्लेक्टिक अप्रोच बोला जाता है। एक्लेक्टिक का मतलब जहाँ पे आपकी एक से ज़्यादा थेरेपी यूज़ हो रही है। तो ये था साइकोडायनामिक साइको एनालिसिस से कैसे साइकोडायनामिक बना और उसके बाद कैसे इंटरपर्सनल आया। फिर आती है ह्यूमनिस्टिक थेरेपी जो कि कार्ल रॉजर्स की और अब्राहम मैस्लो के व्यूज़ पे है, जो ज़्यादा फोकस करती है कॉन्शियस चीज़ों पे। ह्यूमनिस्टिक थेरेपिस्ट अनकॉन्शियस या हिडन कॉन्फ्लिक्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं करती है। उनका ये मानना है कि जो कॉन्शियस है, जो सामने नज़र आ रहा है, जो हमारे एक्सपीरियंसेस हैं, जो हमारा सेंस ऑफ सेल्फ है, जो इमीडिएटली अभी हमारी लाइफ के अंदर है जो चीज़ें, वो हमारे पे ज़्यादा इफ़ेक्ट कर रही हैं रैदर देन जो पहले हो चुका है। तो एक तरीके से आप समझ लो कि जो ह्यूमनिस्टिक है, they are more concerned about present rather than past. Past को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं देते हैं। यहाँ पे उनकी ज़्यादा एम्फेसिस किस पे रहता है कि एक ह्यूमन है वो किस तरह की चॉइसेस अपनी लाइफ में लेता है, उस चॉइसेस की वजह से उसकी लाइफ में क्या चेंजेस आते हैं और वो कैसे अपने आप को चेंज करता है अपने आप को बेटर करने के लिए, जिसको सेल्फ एक्चुअलाइज बोला जाता है। तो इसमें जो कार्ल रॉजर्स की पर्सन सेंटर्ड थेरेपी है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और एक हम जेस्टॉल्ट थेरेपी इसमें पढ़ेंगे, फ्रिट्ज़ पर्ल्स की जो जेस्टॉल्ट थेरेपी, जो दोनों ही इनसाइट थेरेपीज हैं वो इसमें आ जाएंगी ह्यूमनिस्टिक अप्रोच में। तो पहले आती है कार्ल रॉजर की person centred therapy. Person centred नाम से पता चल रहा है कि पर्सन के ऊपर सेंटर्ड है। मेन फोकस किस पे है? उस क्लाइंट के ऊपर है जिसको प्रॉब्लम है। तो उसकी सेल्फ, उसकी सेंस ऑफ सेल्फ कितनी क्लियर है, वो अपनी रियल सेल्फ और आइडियल सेल्फ में कितना गैप देखता है। रियल सेल्फ मतलब वो एक्चुअल में क्या है और आइडियल जो वो बनना चाहता है। अगर तो उसका रियल सेल्फ और आइडियल सेल्फ में ज़्यादा गैप नहीं है तो हो सकता है कि वो खुश हो, वेल एडजस्टेड पर्सन हो। लेकिन अगर उसमें बहुत गैप है जो वो एक्चुअली में है और जो वो बनना चाहता है, अगर वो बहुत दूर दूर है तो उसकी लाइफ में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, क्योंकि उसको ऐसा लगेगा कि जो मैं बनना चाहता हूँ वो मेरे बस की बात नहीं है, वो तो मेरे से बहुत दूर का टारगेट है। प्लस इसमें क्या चीज़ दूसरी इंपॉर्टेंट है, अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड। जैसे कार्ल रॉजर्स बोलते हैं कि आपको एक क्लाइंट को एक ऐसा माहौल देना है जिसमें अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड हो, मतलब विदाउट एनी कंडीशन आपने उसको अपना positive regard means you have to show love, you have to show warmth, you have to show respect, सब कुछ उसको अफेक्शन जैसे एक छोटे बच्चे के साथ करते हैं, और कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए। तो इस केस में क्या होगा, इस तरह के माहौल में जो क्लाइंट होगा उसको बहुत इजी हो जाएगा अपने आप को आपके साथ रिलेट करने में, आपसे शेयर करने में। Rogers believed that the goal of therapist should be to provide the unconditional positive regard that has been absent from the troubled person life. तो क्योंकि ये कहते हैं कि ट्रबल तभी आया पर्सन की लाइफ में जब उसकी लाइफ में वो अनकंडीशनल रिवॉर्ड ही नहीं है, और उसी, उसी रिवॉर्ड के मिसिंग होने की वजह से उसको प्रॉब्लम आ रही है। तो उसको ऐसा ही माहौल दो जिसमें ये उसको एक ऐसा माहौल मिल जाए जहाँ पे हर चीज़ उसकी एक्सेप्ट करी जा रही है, चाहे वो कुछ गलत बोले चाहे ठीक बोले, आप उसकी बात को सुन रहे हो, समझ रहे हो, उसको एक्सेप्ट कर रहे हो। तो इस तरह के माहौल में उसको बहुत रिलीफ मिलेगा और उसको समझ में आ जाएगा कि कहाँ पे डिस्क्रिपेंसी है उसके रियल और आइडियल सेल्फ में। He also believe that the person would actually have to do most of the work. अब यहाँ पे क्या है, पर्सन सेंटर्ड है, यानी कि ज़्यादा काम कौन कर रहा है, पर्सन कर रहा है, थेरेपिस्ट नहीं कर रहा है। वो पर्सन खुद अपने आप की थेरेपी कर रहा है, वो अपने आप के बारे में बात कर रहा है, वो अपने आसपास के लोगों के बारे में बात कर रहा है, अपनी आसपास की सराउंडिंग्स के बारे में बात कर रहा है, और वो जहाँ बात कर रहा है वो एटमॉस्फेयर बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही वार्म है, और वहाँ पे उसको अपनी बात करते करते एक फीलिंग आ रही है रिलैक्सेशन की, एक रिलीफ की फीलिंग आ रही है। तो एक तरीके से क्या हो रहा है यहाँ पे, जो क्लाइंट है ना वो खुद ही अपनी थेरेपी कर रहा है। तो person centred means client is itself doing the major work, main काम क्लाइंट कर रहा है, अपने खुद की इंसाइट्स को क्रिएट कर रहा है। As a result, the Rogers therapy is very non-directive because person actually does all the real work. अब ये नॉन डायरेक्टिव क्यों हो गई? क्योंकि यहाँ पे थेरेपिस्ट ना तो कोई क्वेश्चन पूछ रहा है डायरेक्टली, ना थेरेपिस्ट कोई अपनी ओपिनियन दे रहा है। यहाँ पे सारा काम कौन कर रहा है? यहाँ पे खुद क्लाइंट अपने लिए काम कर रहा है। तो ये नॉन डायरेक्टिव है, ये डायरेक्टली थेरेपिस्ट की तरफ से कुछ नहीं आ रहा है, ये क्लाइंट की तरफ से खुद अपने लिए ही एक इंसाइट डेवलप हो रहा है। तो ये नॉन डायरेक्टिव थेरेपी हो जाती है।
So later the term client was change to even more neutral term person. अब देखो यहाँ पे क्लाइंट वर्ड हटा के भी पर्सन कर दिया, क्योंकि पर्सन सेंटर्ड है, पर्सन है, नॉर्मल पर्सन है। यहाँ पे फोकस इस चीज़, देखो पॉजिटिविटी पे फोकस ज़्यादा है, यहाँ पे बिल्कुल भी सिकनेस के ऊपर फोकस नहीं है, किसी भी नेगेटिव अप्रोच के ऊपर फोकस नहीं है, एवरीथिंग इज पॉजिटिव। और यहाँ पे क्लाइंट भी नहीं, पेशेंट भी नहीं, सिर्फ पर्सन वर्ड यूज़ किया गया है कि जो आपके सामने बैठा है या जो आपसे बात करने आया है वो एक इंसान है, ही इज़ अ पर्सन। तो this therapy is called person centred therapy because the person is truly the centre of the process, क्योंकि वहाँ पे मेन फोकस कौन है, वो पर्सन है। इसके चार बेसिक एलिमेंट हैं। एक है reflection. Reflection refers to the technique the therapist must use to allow client to continue to talk and have insight without interference of the therapist interpretation and possible bias. The only way to ensure a therapist will not control the stream of ideas coming from the client. तो रिफ्लेक्शन का मतलब क्या है कि एक कंटिन्यूअस फ्लो होना चाहिए, जो भी वो क्लाइंट बोल रहा है वो कंटिन्यूसली अपनी बात बोले बिना किसी इंटरप्शन के। यहाँ पे क्लाइंट कोई इंटरप्शन नहीं करेगा, जो सॉरी जो थेरेपिस्ट है, थेरेपिस्ट कोई इंटरप्शन नहीं करेगा बीच में, वो कोई अपने पर्टिकुलर इंटरप्रिटेशन नहीं देगा उसकी बात का, अपना कोई व्यू नहीं रखेगा थेरेपिस्ट। ये सिर्फ जो क्लाइंट या जो पर्सन है जो ट्रीटमेंट के लिए आया है, खाली वो अपने अपनी बात बताता जाएगा और अपनी बात को ही वो फ्लो में बोलेगा, अपने आइडियाज़ को वो उसके सामने, थेरेपिस्ट के सामने रखेगा और थेरेपिस्ट उसको बीच में इंटरप्ट बिल्कुल नहीं करेगा। तो इसको हमने बोला है रिफ्लेक्शन। रिफ्लेक्शन मतलब क्या है कि आप एक मिरर में होती है ना रिफ्लेक्शन, कहाँ नज़र आती है, मिरर में रिफ्लेक्शन नज़र आती है। तो रिफ्लेक्शन एक मिररिंग टेक्निक है। मिररिंग टेक्निक मतलब जो थेरेपिस्ट है वो क्लाइंट की ही कही बात को पैराफ्रेज कर रहा है। Paraphrase is the word. Paraphrase का मतलब होता है, जैसे आप यहाँ पे एग्जांपल पढ़ो जहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है कि क्लाइंट ने बोला I I just ain't no good to nobody, never was and never will be. मतलब मैं किसी के साथ अच्छा नहीं हूँ, ना कभी था ना कभी होऊंगा, मतलब मैं किसी के लिए यूजफुल नहीं हूँ, ना किसी के साथ अच्छा हूँ। नो गुड मीन्स मैं किसी के लिए यूजफुल नहीं हूँ। तो रॉजर्स जो है, जो थेरेपिस्ट है, उन्होंने खुद ही अपनी उसी की बात को पैराफ्रेज करके बोला, वही बात को दूसरे शब्दों में बोला और क्लियरली समझाने के लिए कि फीलिंग दैट नाउ, मतलब उसे पूछ रहे हैं कि तो क्या तुम अभी ये फील कर रहे हो that you are just no good to yourself, no good to anybody, ना तुम अपने लिए अच्छे हो ना किसी और के लिए अच्छे हो, never will be to any good to anybody, किसी के लिए अच्छे नहीं होगे आगे जाके कि यूजफुल नहीं होने वाले हो, just that you are completely worthless, तुम बिल्कुल वर्थलेस हो। ऐसा उससे क्वेश्चन पूछ रहा है थेरेपिस्ट, उसी क्लाइंट से पूछ रहा है कि क्या तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि तुम तुम किसी के लिए भी यूजफुल नहीं हो, ना कभी होगे ना कभी थे, और ये तुम्हारे अंदर ये जो लाउजी फीलिंग्स आ रही हैं, ये जो आप तुम्हारे अंदर गंदी फीलिंग्स आ रही हैं, ख़राब फीलिंग्स आ रही हैं। ये feelings just feel that you are no good at all, तुम्हें ऐसा लग रहा है कि बस तुम्हारा कोई वर्थ नहीं है। तो यहाँ पे क्या किया है थेरेपिस्ट ने, क्लाइंट की बात को ही ज़्यादा डिटेल्ड में बोल दिया है, मतलब पैराफ्रेज करके उसी की बात को बोल दिया है, ना कि कोई अपना कुछ इंटरप्रिटेशन करके दिया है। तो फिर ये होता है रिफ्लेक्शन कि जो क्लाइंट ने बोला थेरेपिस्ट ने रिफ्लेक्ट कर दिया सेम टू सेम, ताकि क्लाइंट को सुनने में लगे कि मैं ये क्या बोल रहा हूँ, मैं अपने आप को इतना ज़्यादा वर्थलेस बोल रहा हूँ, मतलब आपने किसी की बात को और ज़्यादा डिटेल उसी को समझा दिया। अंडरस्टूड? फिर दूसरा एलिमेंट है अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड। आपने उसको नेगेटिव इंप्रेशन नहीं देने हैं, कोई रिएक्शन नहीं देना है, आपने उसकी हर बात को पॉजिटिवली सुनना है, पॉजिटिवली एक्सेप्ट करना है, क्योंकि आप जज करने के लिए नहीं बैठे हो। थेरेपिस्ट वहाँ जज नहीं कर रहा है, वो सिर्फ उसकी बात को सुन रहा है, उसकी फीलिंग्स को समझ रहा है। तो अनकंडीशनल पॉजिटिव रिगार्ड होना चाहिए। तीसरा एलिमेंट है एम्पथी। एम्पथी मतलब आप क्लाइंट की फीलिंग्स को इतना अच्छा समझो, उसको एक्सपीरियंस करो कि उस टाइम क्लाइंट को क्या फील है, हो रहा है। The therapist also has to able to acknowledge what clients are feeling and experience by using a kind of understand. Empathy मतलब खुद आप फील करो कि क्लाइंट को कैसा फील हो रहा होगा। उसके लिए आपको उसको बहुत ध्यान से सुनना पड़ेगा जो वो बोल रहा है, और अपने आप को उसकी सिचुएशन में डाल के सोचना पड़ेगा कि उसको इस तरह की फीलिंग्स क्यों आ रही है। Therapist must also avoid getting their own feeling mixed up. अब यहाँ पे आप उसके बारे में सोच के या उसकी तरह सोच के ये ना हो जाए कि आप अपने आप को बिल्कुल उसी की कंडीशन में डाल दो। काउंटर ट्रांसफेरेंस नहीं होने देना है, जो मैंने पहले आपको बताया कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि थेरेपिस्ट उसके बारे में सोच सोच के उसी की तरीके से अपनी फीलिंग्स को भी मिक्सअप कर दे। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। नेक्स्ट एलिमेंट है ऑथेंसिसिटी। ऑथेंटिसिटी क्या होता है? जेन्युइननेस। ऑथेंटिक होना चाहिए, जेन्युइन होना चाहिए, एक ओपन रिस्पॉन्स होना चाहिए थेरेपिस्ट का। थेरेपिस्ट को उससे कुछ छुपाना नहीं है, उसको अपना ओपन रिस्पॉन्स दिखाना है। It is easier for some professional to hide behind the role of therapist as was often in the case of psychoanalysis. जैसे साइको एनालिसिस में क्या है कि वो उसको सामने अपना रिएक्शन नहीं दिखा रहे हैं, यहाँ पे नहीं, आपने ओपन रहना है, सामने बैठना है अपने क्लाइंट के और उसको ऑनेस्टली अपने, अपने साथ कन्फ्रंट करना है, ऐसे नहीं कि आपने पीछे छुप के बैठ जाना है। In a person centered therapy, the therapist has to be able to tolerate a client's differences without being judgmental. आपको जजमेंटल नहीं होना है, सिर्फ ये समझना है एज अ थेरेपिस्ट कि क्लाइंट अलग है, आप अलग हो, उसकी परसेप्शन अलग है, आपकी अलग है। थेरेपिस्ट को ये क्लियर होना चाहिए।
फिर लास्ट में आता है motivational interviewing. Motivational interviewing means आप मोटिवेट कर रहे हो, तो मोटिवेशनल इंटरव्यूइंग या जिसको आप शॉर्ट में एम आई बोलते हैं, which has been described by Hal Urkowitz and William R Miller as client centred therapy with a twist. अब इसमें ये चीज़ थोड़ी सी अलग से आती है। In contrast to client centre, M I has a specific goals. क्या गोल्स है एम आई के? To reduce ambivalence about change and to increase intrinsic motivation. Ambivalence होता है पॉजिटिविटी नेगेटिविटी दोनों में कंफ्यूजन है, आप इस साइड भी हो, आप उस साइड भी हो, आप लेफ्ट साइड भी हो, आप राइट साइड भी हो, एम्बीवेलेंस। तो एक तो वो कंफ्यूजन क्रिएट हटानी है दोनों चीज़ों की कि क्या पॉजिटिव है क्या नेगेटिव है, और उसको टोटली मोटिवेट करना है इंट्रिंसिकली। इंट्रिंसिकली अंदर से मोटिवेशन आनी चाहिए चेंज होने की, बाहर से नहीं कि आप चेंज हो जाओगे तो मैं आपको कुछ ला के दे दूंगा, वो होती है एक्सट्रिंसिक। अंदर से मोटिवेशन होनी चाहिए कि मुझे चेंज होना है, मुझे बदलना है। So for a therapist, the four principles of MI are express empathy, develop discrepancy between clients' present behavior and values, a role with resistance and support clients' self-efficacy. तो आपने ये चार चीज़ों का मोटिवेशनल इंटरव्यूइंग में ये चार जो प्रिंसिपल्स हैं उसमें क्या करना है, एम्पैथी शो करनी है और क्लाइंट के प्रेजेंट बिहेवियर और वैल्यूज़ को आ, समझाना है, उसको रेजिस्टेंस को रोकना है और उसके बाद उसको उसकी सेल्फ एफिकेसी को सपोर्ट करना है। तो ये है ह्यूमनिस्टिक थ्योरी जो पॉजिटिविटी की तरफ ज़्यादा ध्यान देती है। नेक्स्ट वीडियो में हम जेस्टॉल्ट थेरेपी करेंगे, जो भी ह्यूमनिस्ट, जो ह्यूमनिस्टिक के अंदर ही, अ, मतलब उसी की तरह मानी जाती है, ह्यूमनिस्टिक की तरह ही मानी जाती है, उसी के बेस है। तो इसको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। Thanks for watching.